नमस्कार। आज के इस छोटे से वीडियो में हम कक्षा दसवीं के जो विद्यार्थी पेपर दिलाने जा रहे हैं, उनके लिए हिंदी में पेपर आपको कैसे बनाना है, ब्लूप्रिंट क्या-क्या है, इसको मैं समझाने का प्रयास करूंगा। सीधे हम ब्लूप्रिंट को ही केयर करते हैं और इसमें आपको ये बताएंगे कि कौन-कौन से जो प्रश्न दो अंक वाले रहेंगे उसका उत्तर कितने लाइन या कितने पंक्ति में लिखना है, इन्हीं चीज़ों को मैं यहाँ पे आपको बताने का प्रयास करूँगा। जैसे आपके पास एक अंक वाले प्रश्न आते हैं कुल पंद्रह, दो अंक वाले प्रश्न आते हैं कुल पाँच दूनी दस, तीन अंक वाले आते हैं तीन चौक बारह यानी चार प्रश्न, पाँच वाले आते हैं, चार वाले आते हैं पाँच तो चार पंचे बीस, और आपके पास आठ वाले एक निबंधात्मक प्रश्न यानी निबंध के रूप में आपके पास आता है, वो कौन सा है, आठ अंक वाले एक प्रश्न। जबकि पाँच अंकों में आता है हमारे पास एक आपका अपठित गद्यांश और दूसरा आपका क्या पत्र, तो पाँच दूनी दस। तो इस प्रकार से आपको क्या केयर करना है, तो ये निबंधात्मक जो है निबंध आएगा वो तो एक ही आएगा मान के चलिए, तो आपको निबंध में कोई प्रॉब्लम नहीं, निबंध जैसे लिखना है आपको लगभग डेढ़ पेज या दो पेज में आपको लिखना है, दो पेज यानी एक पत्ता में। उसके बाद पाँच अंकों के प्रश्न में एक आपके पास आता है पत्र लेखन और दूसरा आता है अपठित गद्यांश। तो आपको क्या करना है, पत्र जब भी लिखे होंगे तो आप उसको एक पेज में लिखेंगे, एक पृष्ठ पर ही क्लियर लिखेंगे, कोई उसमें दूसरा चीज़ नहीं होना चाहिए। और अपठित गद्यांश पढ़ के आपको उत्तर देना है, वो भी होना चाहिए। तो एक प्रकार से कह दिए कि निबंध को जब भी लिखोगे एक पत्ता यानी दो पेज में लिखोगे, पत्र को जब भी लिखोगे तो हमेशा एक पेज में ही लिखोगे। अब आपके पास आता है दो अंकों के प्रश्न को हम कितने लाइन लिखेंगे, तीन अंकों को, चार अंकों को। साथ ही साथ आप एक चीज़ और केयर करना चाहिए, चार अंक के प्रश्न है उसी में एक भावार्थ पूछा जाता है, व्याख्या। तो कौन कौन सी इकाई को देखेंगे, इकाई नंबर एक यहाँ से आएगा चार अंक का, इकाई नंबर दो यहाँ से आएगा चार नंबर का एक प्रश्न, इकाई नंबर पाँच यहाँ से एक आएगा चार नंबर वाले, इकाई नंबर छः में भी आएगा और इकाई नंबर सात में। तो व्याख्या यहाँ से आ सकता है आपका। जैसे पहला पार्ट से ही व्याख्या आने की संभावना रहता है, जिसमें चंद्रगहना से लौटती बेल और बादल को घिरते देखा है, इनमें से एक में से निश्चित आएगा अथवा करके इधर कहीं से भी आपको दिया जा सकता है। तो चलिए अपन देखते हैं कैसे आपको देना है आ, उत्तर। तो आपके पास है ये दो अंकों की यदि प्रश्न हो तो उसमें हमको निर्देश में दिया जाता है कि शब्द सीमा कितना होना चाहिए, तीस। जब भी आप लिखते हैं तो एक लाइन में आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा छः से दस शब्द आते हैं, यानी एक लाइन में छः से दस शब्द। आपको तीस लिखना है, मान लीजिए छः आ रहा है तो छः पंचे तीस, यानी छः लाइन लिखना पड़ेगा। लेकिन एक कॉमन देख लेना कि दो अंक वाले जब भी कोई प्रश्न आएगा वो तीस शब्द में रहेंगे तो उसको तीन से पाँच लाइन लिखेंगे। कितने लाइन लिखेंगे? न्यूनतम तीन, अधिकतम पाँच। दो अंक वाले अगर प्रश्न आएंगे आपके पास, उसमें बोला जाता है कि पचास शब्दों में लिखिए, तो आप इसको जब भी लिखेंगे दो पाँच से लेकर सात, यानी पाँच लाइन न्यूनतम, यानी पाँच लिखना ही है। अधिक अधिकतम कितना लिख सकते हो? सात लाइन। उसके बाद है चार अंकों वाले प्रश्न पचहत्तर शब्दों में पूछा जाता है, तो इसको आठ लाइन से दस लाइन आपको लिखना है, न्यूनतम आठ, अधिकतम कितने कर सकते हैं? दस। इसमें जैसे किसी का चरित्र चित्रण पूछ दिया जाए, चार अंक का है तो चार टॉपिक डाल के आप उनका वर्णन करोगे, कम से कम तीन तीन लाइन वर्णन करोगे, या तो तीन चौक बारह लाइन हो जाएगा, तो बारह भी चल सकता है। उसके बाद है पाँच अंक वाले जो प्रश्न हैं आपको डेढ़ सौ शब्दों में लिखना होता है, जिसमें एक आपका आवेदन पत्र और एक अपठित गद्यांश। अपठित गद्यांश में जो प्रश्न एक एक अंकों के पूछे जाते हैं उसके आधार पर लिखना है, जबकि पत्र को केवल और केवल एक पृष्ठ में, एक पेज में लिखना है, ठीक है। उसके बाद आठ अंक वाले जो प्रश्न आते हैं आपके पास निबंध, जिसे 250 से 300 शब्दों में लिखना होता है, तो आप मान के चलिए कि एक पत एक पेज और दो पेज, यानी दो पेज यानी एक पत्ता में आपको उनको लिखने का प्रयास करना है। डेढ़ पेज लिखोगे अंततः तो भी चलेगा, लेकिन दो तक भी आप आसानी से चाहे तो लिख सकते हैं। कभी कभार दो अंक वाले जो प्रश्न आते हैं तीस शब्दों में होते हैं। कभी कभार ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं जिसका उत्तर आपको एक लाइन में ही हो जाता है। अगर आप ये सोचेंगे कि अरे हमको तो सर ने बोला है कि कम से कम तीन लाइन लिखना है और अधिकतम से अधिकतम पाँच दो अंकों वाले को, जैसे आपके पास प्रश्न है कन्यादान में कि इस पाठ में किसके किसके बीच संवाद हो रहा है, तो एक ही लाइन में हो जाता है, इस पाठ में माँ और बेटी के बीच संवाद हो रहा है। तो ऐसे प्रश्न की प्रकृति के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर एक अंक के छोटे प्रश्न है तो उसका उत्तर एक लाइन में भी आ सकता है, ये भी ख्याल रखेंगे, ठीक है। जैसे प्रश्न पूछा गया है वैसे उत्तर देना है, ना कम लिखना है ना ज़्यादा, जो पूछा गया है केवल और केवल वही आपको लिखना है। तो इनको आप केयर कर लेंगे। जब भी आप लिखोगे दो अंक वाले को हमेशा आ, तीन से पाँच लाइन, तीन से पाँच, तीन अंकों वाले को हमेशा पाँच से सात लाइन, चार अंक वालों को हमेशा आठ से दस लाइन, पाँच अंक वाले को अगर लेटर हो तो एक पेज में, और अपठित गद्यांश को प्रश्न के आधार पर लिखना है। निबंध को आपको लिखना है एक पत्ता, डेढ़ पत्ता या दो पत्ता, ठीक है। इस प्रकार से ये सजेशन है, आप चाहें तो इसी के आधार पर लिखें और अच्छे से अंक प्राप्त करें। पुनः वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।